जंगल में एक गीदड़ रहता था। वह बड़ा कंजूस था, क्योंकि वह एक जंगली जीव था, इसलिए हम रुपए पैसों की कंजूसी की बात नहीं कर रहे। वह कंजूसी अपने शिकार को खाने में किया करता था। जितने शिकार से दूसरे गीदड़ दो दिन काम चलाते, वह उतने ही शिकार को सात दिन तक खींचता। जैसे उसने खरगोश का शिकार किया, पहले दिन वह एक ही कान खाता, बाकी बचा कर रखता, दूसरे दिन दूसरा कान खाता। ठीक वैसे वैसे कंजूस व्यक्ति पैसा घीस घीस कर खर्च करता है, गीदड़ अपने पेट की कंजूसी करता। इस चक्कर में प्राय भूखा रह जाता, इसलिए दुर्बल भी बहुत हो गया था। एक बार उसे एक मरा हुआ बाहर सिंगा हिरण मिला। वह उसे खींचकर अपनी मांद में ले गया। उसने पहले हिरण के सींग खाने का फैसला किया ताकि मांस बचा रहे। कई दिन वह बस सींग चापता रहा। इस बीच हिरण का मांस सड़ गया और वह केवल गिद्धों के खाने का लायक रह गया। इस प्रकार मक्खी चूस गीदड़ प्राय हंसी का पात्र बनता। जब वह बाहर निकलता तो दूसरे जीव उसका मरियल सा शरीर देखते और कहते, वह देखो मक्खी चूस जा रहा है। पर वह परवाह नहीं करता था। कंजूसों में यह आदत होती ही है। कंजूसों की अपने घर में भी खिल्ली उड़ती है, वह उसे अनसुना कर देते हैं। उसी वन में एक शिकारी शिकार की तलाश में एक दिन आया। उसने एक सुअर को देखा और निशाना लगाकर तीर छोड़ा। तीर जंगली सुअर की कमर को बीनता हुआ शरीर में घुसा। क्रोधित सुअर शिकारी की ओर दौड़ा और उसने खत से अपनी नुकीले दांत शिकारी के पेट में घोंप दिए। शिकारी और शिकार दोनों मर गए। तभी वहां मक्खी चूस गीदड़ आ निकला। वह खुशी से उछल पड़ा। शिकारी वह सुअर के मांस को कम से कम दो महीने चलाना है, उसने हिसाब लगाया। रोज थोड़ा थोड़ा खाएगा, वह बोला। तभी उसकी नजर पास ही बड़े धनुष पर पड़ी। उसने धनुष को सूंघा। धनुष की डोर कानों पर चमड़े की पट्टी से लकड़ी से बंधी थी। उसने सोचा, आज तो इस चमड़े की पट्टी को खाकर ही काम चलाऊंगा, मांस खर्च नहीं करूंगा, पूरा बचा लूंगा। ऐसा सोचकर वह धनुष को कोना मुंह में डाल पट्टी काटने लगा। जो ही पट्टी कटी, डोर छूटी और धनुष की लकड़ी पट से सीधी हो गई। धनुष का कोना चटाक से गीदड़ के तालू में लगा और वह उसे चीरता हुआ गया। उसकी नाक तोड़कर बाहर निकला। मक्खी चूस गीदड़ वहीं मर गया। तो इस कहानी से हमें बच्चों क्या सीख मिलती है कि अधिक कंजूसी का परिणाम भी अच्छा नहीं होता, तो ज़्यादा कंजूसी करना भी अच्छी बात नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही प्यारी कहानियों सुनने के लिए। मिलते हैं अगली प्यारी सी कहानी के साथ। कमेंट में बताना आपको ये कहानी कैसे लगी। Bye bye. एक बहुत बड़ा विशाल पेड़ था, उस पर बीसियों हंस रहते थे। उनमें एक बहुत सयाना हंस था, बुद्धिमान और बहुत दूरदर्शी। सब उसका आदर करते ताऊ कहकर बुलाते थे। एक दिन उसने एक नन्ही सी बेल को पेड़ के तने पर बहुत नीचे लिपटते पाया।
ताऊ ने दूसरे हंसों को बुलाकर कहा, देखो इस बेल को नष्ट कर दो, एक दिन यह बेल हम सबको मौत के मुंह में ले जाएगी। एक युवा हंस हंसते हंसते बोला, ताऊ यह छोटी सी बेल हमें कैसे मौत के मुंह में ले जाएगी? सियाने हंस ने समझाया, आज ये तुम्हें छोटी सी लग रही है, धीरे धीरे यह पेड़ के सारे तने को लपेट मारकर ऊपर तक आएगी, फिर बेल को तना मोटा होने लगेगा और पेड़ से चिपक जाएगा, तब नीचे से ऊपर तक पेड़ पर चढ़ने के लिए सीढ़ी बन जाएगी। कोई भी शिकारी सीढ़ी के सहारे चढ़कर हम तक पहुंच जाएगा और हम सब मारे जाएंगे। दूसरे हंस को यकीन न आया, एक छोटी सी बेल कैसे सीढ़ी बनेगी? तीसरा हंस बोला, ताऊ तू तो एक छोटी सी बेल को खींचकर ज़्यादा ही लंबा कर रहा है। एक हंस बड़बड़ाया, यह ताऊ अपनी अकल का रोब डालने के लिए अंट शंट कहानी बना रहा है। इस प्रकार किसी दूसरे हंस ने ताऊ की बात को गंभीरता से नहीं लिया। इतनी दूर तक देख पाने की उनमें अकल कहाँ थी। समय बीतता रहा, बेल लिपटते लिपटते ऊपर शाखों तक पहुंच गई। बेल का तना मोटा होना शुरू हुआ और सचमुच ही पेड़ के तने पर सीढ़ी बन गई जिस पर आसानी से चढ़ा जा सकता था। सबको ताऊ की बात की सच्चाई सामने नजर आने लगी, पर अब कुछ नहीं किया जा सकता था क्योंकि बेल इतनी मजबूत हो गई थी कि उसे नष्ट करना हंसों के बस की बात नहीं थी। एक दिन जब सब हंस दाना चुगने बाहर गए थे, तब एक भेलिया उधर आ निकला। पेड़ पर बनी सीढ़ी को देखते ही उसने इस पेड़ पर चढ़कर जाल बिछाया और चला गया। सांझ को सारे हंस लौट आए। पेड़ पर उतरते तो भेलिए के जाल में बुरी तरह फंस गए। जब वे जाल में फंस गए और फड़फड़ाने लगे तब उन्हें ताऊ की बुद्धिमानी और दूरदर्शिता का पता लगा। सब ताऊ की बात न मानने के लिए लज्जित थे और अपने आप को कोस रहे थे। ताऊ सबसे रुष्ट था और चुप बैठा था। एक हंस ने हिम्मत करके कहा, ताऊ हम मूर्ख हैं, लेकिन अब हमें मुंह मत फेरो। ताऊ हम मूर्ख हैं, लेकिन अब हमसे मुंह मत फेरो। दूसरा हंस बोला, इस संकट से निकालने की तरकीब तू ही हमें बता सकता है ताऊ, हम आगे हम तेरी कोई बात नहीं टालेंगे। सभी हंसों ने हामी भर। तब ताऊ ने उन्हें बताया, मेरी बात ध्यान से सुनो। सुबह जब भेलिया आएगा तब मुर्दा होने का नाटक करना। भेलिया तुम्हें मुर्दा समझकर जाल से निकालकर जमीन पर रखता जाएगा, वहां भी मरे सम्मान पड़े रहना। जैसे ही वह अंतिम हंस को नीचे रखेगा मैं सीटी बजाऊंगा, मेरी सीटी सुनते ही सब उड़ जाना। सुबह भेलिया आया, हंसों ने वैसा ही किया जैसे ताऊ ने समझाया था। सचमुच भेलिया हंसों को मुर्दा समझकर जमीन पर पटकता गया। सीटी की आवाज़ के साथ ही सारे हंस उड़ गए। भेलिया अवाक होकर देखता रह गया। तो इस कहानी से बच्चों हमें क्या सीख मिलती है कि बुद्धिमान लोगों की सलाह को हमेशा हमें गंभीरता से लेना चाहिए। हमेशा हमें बुद्धिमान लोगों की और अपने से बड़ों की बात सुननी चाहिए। मिलते हैं अगली प्यारी सी कहानी के साथ। कमेंट में बताना कहानी कैसी लगी आपको। बाय बाय और सब्सक्राइब भी कर देना।